प्यारे बच्चों नमस्कार। Shree Vishwakarma Academy की तरफ से स्वागत है आपका। मैं हूं डॉक्टर Nutan Prakash विश्वकर्मा और NEET की प्रिपरेशन की श्रृंखला में हमने पिछले लेक्चर में Cockroach पढ़ना शुरू किया था। लेक्चर वन अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर के पहले देख लें, उसके बाद लेक्चर टू देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो बच्चों हमने लेक्चर वन में बात किया था बेसिक जो इंट्रोडक्टरी पार्ट था Cockroach का और उसकी मॉर्फोलॉजी क्या थी। आज हम मॉर्फोलॉजी को आगे एक्सटेंड करेंगे। पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो Cockroach की पूरी बॉडी है उसको हम बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन। अब हम इस लेक्चर में हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं। चलिए बच्चों तो आगे बढ़ते हैं। अगर हम हेड की बात करें बच्चों तो जो Cockroach का हेड है वो ट्रायंगुलर है। ट्रायंगुलर का मतलब होता है त्रिभुज, हिंदी में बोलते हैं त्रिभुज या पियर शेप है, है ना। आप देख सकते हैं अगर हम इसके हेड को अलग से दिखाएं आपको तो ये देखिए, ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आपको दिखाई पड़ रहा है, बड़ा खतरनाक से कोई डेविल जैसा दिखाई पड़ रहा है। अगर उसको जूम करें तो ऐसे ही दिखाई पड़ रहा है, खतरनाक जैसा लग रहा है। यहाँ पे आंखें हैं, आप देख सकते हो, ये आगे यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आईज आपको दिखाई पड़ रही है, ये आपको एंटेना दिखाई पड़ रहा है। तो हम इसके बारे में बात करते हैं एक एक करके, ठीक है। तो अभी तक हमने ये देखा कि जो Cockroach है उसका जो माउथ या हेड है वो कैसा दिखाई पड़ रहा है बच्चों, ट्रायंगुलर है। और ये हम पहले भी बता चुके हैं कि एम्ब्रियोनिक स्टेज में जो छह सेगमेंट थे वो फ्यूज करके आपका क्या बनाते हैं, Cockroach का हेड बनाते हैं। चलिए आगे और देखते हैं। आगे का जो पॉइंट है वो बताता है कि जो हेड है वो right angle to the main body axis है। ये इसका मतलब क्या है? आपने कभी गाय को चारा खाते हुए देखा होगा, घास चरते हुए देखा होगा। तो गाय क्या होती है, उसकी पीठ देखना वो पूरी स्ट्रेट होती है। जब वो घास खा रही होती है तो वो देखो पूरी स्ट्रेट होती है, लेकिन उसका जो सर है वो नीचे की साइड होता है। अगर नीचे नहीं जाएगा तो घास कैसे खाएगी, ठीक है ना। ऐसे ही जो आपका Cockroach होता है, ये देखिए सीधा है, लेकिन इसका जो माउथ, जो हेड पोर्शन है वो सीधा क्या हो रहा है, नीचे की साइड जा रहा है। देख सकते हैं आप, नीचे की साइड जा रहा है। और अगर यहाँ पर अगर आप इसको एंगल देखें तो एग्जैक्टली यहाँ पे नब्बे डिग्री बन रहा है।
इसका मतलब क्या हुआ कि बॉडी एक्सिस से जो हेड है वो नब्बे डिग्री नीचे झुका होता है। जैसे गाय ने घास खाना था तो वो हेड को नीचे कर लेती है, लेकिन उसका नेचुरली नहीं होता, बाद में ऊपर कर लेती है। तो ये उसका एग्जाम्पल नहीं होगा जो मैं बता रहा हूँ। इसका नेचुरली इसका हमेशा परमानेंटली ये नब्बे डिग्री पे ही झुका रहता है, और ऐसे केस को हम बोलते हैं बच्चों Hypognathous. ठीक है। अब हेड के बाद में अगर ये हेड की हम बात करें, ये हमारा हेड हो गया। अब हेड के बाद ऑब्वियस है अगर इसके इधर जाएंगे तो थोरेक्स स्टार्ट हो जाएगा। तो हेड और थोरेक्स को, जैसे हमारा गला है कि जो हमारी बॉडी को पूरा सर से जोड़ता है, है ना, तो ऐसे इसके पास एक छोटा सा नेक होता है, छोटा सा गला होता है जिसको हम सर्विकम बोलते हैं, और जो कि वो स्क्लेराइट से ढका होता है इसलिए आपको दिखता नहीं। Sclerite of the head joined fully and form head capsule. वही बताया था कि आपको छह सेगमेंट जो थे वो फ्यूज होकर हेड कैप्सूल बनाते हैं। देखिए कैप्सूल बन गया आपका हेड, राइट, फ्यूज हो गए। अगर इसका साइड व्यू हम देखें तो देखो ऐसा दिखाई पड़ रहा है आपको, ये पूरा हेड का रीजन दिखाई पड़ रहा है। ये आप देख पा रहे होंगे जो आईज हैं उनके पास में क्या दिखाई पड़ रहा है, एक कंपाउंड आईज है। हम बात करते हैं इनकी एक एक करके। यहाँ पर ओसेलस है। तो इसमें मेन चीज इसके कंपोनेंट ऑफ the head की बात करें तो इसमें मेन आपको पढ़ना है आई, एंटेना, माउथ में कौन कौन से पार्ट होते हैं और ओसिलर स्पॉट क्या होता है। तो आइए एक एक करके हम बात करना शुरू करते हैं कि आई को पढ़ते हैं। तो आई की अगर हम बच्चों बात करें तो on the lateral side of head apex one pair of compound eye, है ना। मतलब क्या हुआ कि इसके लैटरल पार्ट में हेड के ए, एक पेयर ऑफ कंपाउंड आई, मतलब दो आंखें होती है, जैसे हमारी दो आंखें हैं वैसे इनकी दो आंखें। अब इसमें एक खास बात है, इसकी जो आई होती है वो छोटे छोटे कुछ यूनिट्स से बनी होती है और उन यूनिट्स को बोलते हैं ओमाटिडिया। अब देखते हैं ये यूनिट्स का काम क्या है। इसको देखिए, ये आपका आई है, आपका मतलब आपका नहीं है, Cockroach का है। तो ये जो आईज है उसकी छोटी छोटी यूनिट्स हैं। किसी भी एक यूनिट को ले लो, ये हेक्सा, अगर इसको हम जूम करें तो देखिए हेक्सागोनल स्ट्रक्चर दिखा रहा है। हेक्सागोनल का मतलब क्या हुआ, जिसमें छह भुजाएं हो। ये जो ओमाटिडिया है ये आई की एक यूनिट है। अब देखते हैं इसका काम क्या है। इसके अंदर प्रेजेंट होता है कंपाउंड विजन। कंपाउंड विजन का मतलब क्या है? कंपाउंड विजन का मतलब ये हुआ बच्चों कि जब भी हम अगर अपना एग्जाम्पल, खुद का एग्जाम्पल लें तो हमारे पास एक आई है, राइट, और हमारे सामने जो कुछ भी हम देखते हैं वो हमारी आई में बन जाता है, जो भी हमारे सामने पड़ता है इमेज बन जाती है और हमको दिखाई पड़ जाती है। कंपाउंड विजन के साथ ऐसा ये होता है कि Cockroach के सामने जो कुछ भी आता है तो उसमें क्या करेंगे, जैसे आप Cockroach के सामने आए तो एक जो ओमेटिडिया है वो हो सकता है आपका सर के सर जो है आपका है ऊपर का पोर्शन है वो आपकी इस ओमेटिडिया में उसका बन जाए, हाथ की इमेज आपकी इसमें बन जाए, पैर की इमेज इसमें इस बन जाए, तो पूरे बॉडी के जो फ्रेगमेंट है, हमारे जो पूरी बॉडी के फ्रेगमेंट है वो कुछ कुछ ओमेटिडिया में बनेंगे और इस तरह से आपका पूरा इमेज बन जाएगा और Cockroach उसे देख लेगा। एक और खासियत है, हम देखिएगा जो सामने देखते हैं, जो चीजें को आप फोकस करिएगा, आप जब पढ़ाई करते हो तो आसपास की चीजें आपको सिर्फ सामने की चीजें दिखती हैं, आपको पीछे की चीजें तो दिखती नहीं है। लेकिन Cockroach को तीन सौ साठ डिग्री दिखाई पड़ता है, ऊपर भी दिखाई पड़ता है, नीचे और नीचे भी दिखाई पड़ता है और साइड में भी चारों तरफ दिखता है तीन सौ साठ डिग्री। इसलिए Cockroach जैसे ही आपको देखता है वो फटाक से भाग जाता है। आपको लगता है कितने चुप्पे से जाओगे, या आप किसी इंसेक्टा को देखो, कभी मक्खी को कभी देखो, मक्खी को मारने के लिए जैसे ही जरा उसके पास जाओगे तो उड़ जाएगी, क्योंकि आपको लगता है कि आप उसे चुप्पे से देख रहे हो, उसको मारने जा रहे हो, लेकिन उसको सब पता है, उसको तीन सौ साठ डिग्री दिखाई पड़ रहा है, वो उसे देख लेती है। तो ये बहुत खास है जो Cockroach को सपोर्ट करता है। तो इसको तीन सौ साठ डिग्री दिखाई पड़ता है कंपाउंड विजन के थ्रू, मतलब कोई भी जो सामने आएगा उसको ओमेटिडिया जो है वो अलग अलग पार्ट में उसका इमेज बनाएगा और फिर पूरी इमेज वो इकट्ठी हो जाएगी। इसके अंदर हाई सेंसिटिविटी होती है, मतलब क्या हुआ, ये अपने आसपास की बहुत सारी चीजों को देख लेता है एक ही बार में। एक इसके अंदर खास बात होती है, इसको बोलते हैं लो रेजोल्यूशन। लो रेजोल्यूशन का मतलब क्या हुआ, हम क्या करते हैं जब भी हम कुछ चीज देखते हैं तो हाई रेजोल्यूशन में देखता है, लोग कलर देखते हैं, कपड़े अच्छे अच्छे पहन के आते हैं, नेचर में इतनी सारी चीजें दिखती हैं, हमको ब्यूटी दिखता है, है ना। लेकिन इसके साथ ऐसा नहीं है। Cockroach को कौन सा घूमने जाना है, Cockroach को कौन सा पिकनिक पे जाना है, कुछ उसको करना ही नहीं है ना। क्या करना है, अंधेरे में जहाँ थोड़ा डार्क हो, मीन्स डार्क हो, थोड़ा गर्मी हो, थोड़ा मॉइस्चर हो, वहां पे रहना है, पूरा दिन भर आराम से छुप के रहना है, सोना है और रात में निकल के पार्टी करना है, और तो उसको कुछ करना नहीं है। तो उसको कोई चीज कलर देखे या ना देखे क्या फर्क पड़ता है। तो इसीलिए इसके जो कंपाउंड आई होती है उसमें लो रेजोल्यूशन होता है, मतलब चीजें कलर नहीं दिखती हैं, बहुत ब्लर दिखती हैं, बहुत ज्यादा उसमें क्लियरिटी नहीं होती। लेकिन इससे भी अपना Cockroach का काम हो जाता है, क्योंकि आपको पता है वो रात में ही एक्टिव होता है, और रात में एक्टिव है तो उसको कौन सी कलर चीजें देखनी है। तो इसके अंदर लो रेजोल्यूशन होता है, लेकिन हमारे पास क्या होगा, हाई रेजोल्यूशन है। Nocturnal है, आपको पता है कि ये रात में ही एक्टिव होता है। Nocturnal की अगर हिंदी देखेंगे आप, Nocturnal उसका मतलब होता है निशाचर, निशाचर, निशा मतलब रात, चर मतलब खाने पीने वाला। इसका मतलब ऐसे एनिमल जो रात में एक्टिव होते हैं, पार्टी करते हैं, है ना, खाते हैं, एक्टिव होते हैं, उनको निशाचर या हम Nocturnal बोलते हैं। ऑलराइट, समझ में आ गया? मतलब आप रात में अगर खा पी के पार्टी करते हो, इसका मतलब आप निशाचर नहीं हो गए। नेचुरली हम लोग डायर्नल हैं जो दिन के टाइम एक्टिव होते हैं, रात का टाइम सोने के लिए होता है। एंटेने, अब उसके बाद हम बात करते हैं एंटेना के। एंटेना क्या होता है बच्चों? एंटेना आपको पता है कि आपके घरों में जो टीवी लगी है तो उसके ऊपर एंटेना ऊपर रखा हुआ है, मतलब वो कुछ सिग्नल को कैच करता है। इसका मतलब जो Cockroach के पास एंटेना है ये भी कुछ ऐसा ही करता होगा, ठीक है। तो लैटरल साइड जो है आपके हेड का, उसमें एक पेयर ऑफ एंटेना प्रेजेंट होता है, वो भी अलग अलग सेगमेंट का, फ्रेगमेंट का बना होता है। देख रहे हैं आप। Act as main receptor for touch, ये बड़ा इंपॉर्टेंट। ये एंटेना जब वो छुप के बैठा रहता है Cockroach, तो एंटेना से क्या करता है, वो टच को जान सकता है, टेम्परेचर को जान सकता है और वाइब्रेशन को भांप लेता है। इसके अंदर और भी क्या होता है, ये कैसा होगा, these are long होता है, बड़ा सा होगा, फिलामेंटस होगा, अनब्रांच्ड होगा और फ्री मूविंग होगा। ये देखिएगा कभी Cockroach को अगर आप पकड़ लेंगे तो देखिएगा मूव, ये मूव करता रहेगा, ताकि वो अपने आसपास चीजों को सेंस करता रहता है। क्या सेंस कर लेगा? अब एंटेना इसका किसमें मदद करता है देखते हैं। इसके पास एक रिसेप्टर होता है, उसको ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर बोलते हैं। ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर का मतलब क्या हुआ बच्चों? ऑल्फैक्टरी मतलब ये सूंघ सकता है। हमारे पास भी ऑल्फैक्टरी कैपेसिटी है, हम सूंघ सकते हैं। कुत्तों के अंदर तो सबसे ज्यादा है सूंघने की क्षमता, आपको पता होगा। तो ऑल्फैक्टरी है मतलब ये सूंघ सकता है। किसके किसके मदद से? एंटेना पे प्रेजेंट रिसेप्टर की मदद से। एंड टैक्टाइल रिसेप्टर, ये टच को भी सेंस करता है। आप कभी इसे कोई टच करेगा तो भाग जाएगा, ठीक है। तो ये क्या काम करता है, इससे इसको मदद क्या मिलती है, जो टैक्टाइल रिसेप्टर है इससे ये फूड को, तो दोनों की मदद से ऑल्फैक्टरी और रिसेप्टर, टच रिसेप्टर मतलब टैक्टाइल रिसेप्टर, दोनों की मदद से ये पता लगा लेता है कि जहां पर भी वो छिपा हुआ है वहां पे आसपास खाना है कि नहीं है, और है तो किस टाइप का है, और उसकी जगह क्या है, कहाँ पे रखा हुआ है। इस तरह वो ढूंढ के पहुंच जाएगा और उसको खा लेगा। जैसा मैंने बताया था कि ये ओमनीवोरस है, ये कुछ भी खा लेगा। आपके किचन वगैरह में, घर में जो कुछ भी रखा है, कपड़ों को भी काट देगा, है ना, कपड़ों को भी खा सकता है, पेपर खा सकता है, आप खाने का कुछ भी रखा हुआ है सबको खा लेगा, है ना। तो कुछ भी खा लेता है। इसके सर्वाइवल के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और सदियों से मैंने आपको पहले भी बताया था, इनमें कुछ ज्यादा चेंज नहीं होता है। ये अपने इवोल्यूशन के टाइम पर अपने डी एन ए को, अपनी मॉर्फोलॉजी को कांस्टेंट बनाए हुए हैं, इसीलिए इनको हम लिविंग फॉसिल भी बोलते हैं। वो हमने पहले लेक्चर में बात किया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
माउथ पार्ट की बात हम बात कर लेते हैं बच्चों। पहला है बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप, या क्या करता है, चीजों को बाइट करता है, जैसे हम बाइट लेते हैं ना काट काट के और फिर उसको चबाते हैं, ऐसे ये भी करता है। अब इसमें देखिएगा, इसमें कुछ चीजें हम आपको समझा देते हैं। Mouth parts of cockroach, biting and chewing type. अब इसमें क्या क्या होता है देखिए, इसमें एक लैब्रम होगा जिसको हम अपर लिप बोलते हैं, एक लेबियम होगा लोअर लिप। ये ये तो याद करने में आपको आसानी रहेगी, जैसे हमारे लिप है तो अपर लिप है, लोअर लिप है, ऐसे इसके पास दो लिप्स होते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। दो मैंडिबल होते हैं और दो मैक्सिली होते हैं। अब आप इसको कंपैरिजन करिए मैक्सिली को पहले, जैसे हम मैंडिबल को हम ऐसा देखते हैं जैसे हमारे जबड़े में मुंह में दांत होते हैं, उससे हम चीजों को काटते हैं, चबाते हैं। ऐसे जो मैंडिबल होता है बच्चों, मैंडिबल का अगर मैं स्ट्रक्चर आपको दिखाऊं, ये मैंडिबल है, देख रहे हो, इसमें कुछ आरी जैसे स्ट्रक्चर दिखाई पड़ रहा है, है ना। तो ये काम क्या करता है, इसकी मदद से जो Cockroach है वो फूड आइटम को काटता है, चबाता है। तो मैंडिबल क्या काम करता है बेसिकली, ग्रेस, क्रश और कट the food. अब आपने कभी देखा होगा, या ऑब्वियसली हम अपना एग्जांपल अगर ले लें तो हम क्या करते हैं, फूड को लेकर के मुंह में डालते हैं, क्योंकि तो उसके लिए हमें हाथ चाहिए कि नहीं चाहिए, बगैर हाथ के कैसे करेंगे। आप कभी गिलहरी को खाना खाते देखना या आप कभी माउस को खाते हुए देखना, वो अपने जो सामने के लेग्स है, फोर लेग्स है, उनसे पकड़ करके और फूड को खाता है, राइट। गिलहरी बड़े आराम से उसको खाती है पकड़ के। तो ऐसे ही इसके पास क्या होता है, इसके पास मैक्सिली होते हैं, दो मैक्सिली होते हैं। ये आप देखिए, ये मैक्सिला है और इन्हीं की मदद से ये Cockroach जो है फूड को पकड़े रहता है, पकड़ लेता है और मैंड फिर मैंडिबल से उसको काटता है, जैसे हम अपने दांतों से काटते हैं। फिर उसके बाद होता है बच्चों हाइपोफैरिंक्स। ये काम क्या करता है, ये हाइपोफैरिंक्स वही काम करता है जो हमारी बॉडी में, जो हमारे माउथ में कौन करता है, टंग करता है। टंग की मदद से आप सोचिए, आप जब मुंह में कोई खाना रखते हो, उसको चबाते हो, च्यू करते हो, तो फिर वो क्या करता है, अगर जीभ नहीं होती, टंग नहीं होती, तो आपका फूड अच्छे से चबाने के बाद में वो आपके ओरल कैविटी में आप अंदर कैसे जाएगा, है ना, अंदर ढकेलती है ना जीभ उसको ऑटोमेटिकली। तो ढकेलने का जो काम है वो हाइपोफैरिंक्स करता है, ताकि वो उसके माउथ में अंदर चला जाए, उसके Digestive System में एंटर हो जाए। और वहीं पर सलाइवरी ग्लैंड भी होती है, जिससे उसमें सलाइवा निकलता है, जिससे वो फूड सॉफ्ट हो जाता है और Cockroach उसे अच्छे से चबा के बाद में डाइजेस्ट कर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। क्या देखा हमने, एक अपर लिप जिसे बोलते हैं लैब्रम, दूसरा है जिसे बोलते हैं लेबियम, लोअर लिप। बच्चों मेरे ख्याल से ये ये जो मेरे लेक्चर्स होते हैं वो विशेषकर हिंदी मीडियम के बच्चों को ध्यान में रख के बनाए जाते हैं। आपको अगर वीडियो एकदम पॉइंट टू पॉइंट समझ में आ रहा हो तो बताने की जरूरत नहीं है, आप हमारे वीडियो को शेयर कर सकते हैं।
सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को हम मदद कर पाए। तो माउथ पार्ट्स में बच्चों क्या देखा हमने, एक अपर लिप जिसको लैब्रम बोलते हैं, लोअर लिप जिसे लेबियम बोलते हैं, दो मैक्सिली होते हैं जिनकी मदद से वो फूड को होल्ड रखता है, पकड़ लेता है, सो that वो मैंडिबल से उसको कट कर पाए या चबा पाए। और हाइपोफैरिंक्स क्या काम करता है, सलाइवरी ग्लैंड के पास में होता है, और ये टंग की तरह जैसे जो हमारे अंदर टंग का काम होता है वही Cockroach के अंदर हाइपोफैरिंक्स का काम होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो माउथ पार्ट उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करेंगे थोरैक्स की। थोरैक्स आपको बताया था कि हेड के बाद थोरैक्स स्टार्ट होता है। इसे तीन सेगमेंट का मिलकर बना होता है। पहले सेगमेंट को आप देख सकते हो, फिगर में भी देख सकते हो। पहले सेगमेंट को अगर हम हेड से शुरू करें तो पहले सेगमेंट को हम बोलेंगे प्रोथोरैक्स, दूसरे को बोलेंगे मीजोथोरैक्स और तीसरे को बोलेंगे मेटाथोरैक्स। ठीक है। So cockroach thorax attaches three pair of leg. अब ये जो थोरैक्स में तीन पार्ट है और तीनों में एक एक पेयर ऑफ लेग होते हैं और उन पैरों का भी नाम होता है। नाम क्या होगा, जिस फ्रैगमेंट जिस सेगमेंट में जो लेग होगा उसी के उस पर उसका नाम होगा। जैसे प्रोथोरैक्स रीजन में जो लेग लगा होगा, इसके पास आपको बताया था ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं। ज्वाइंटेड लेग्स मतलब एक ये वाले फ्रेगमेंट है, ये प्रोथोरैक्स है, तो एक लेग इधर निकल जाएगा, एक लेग इधर निकल जाएगा। ठीक है, तो ज्वाइंट लेग्स हो गए। गंदा सा लेग बनाया है और ये इधर कर दिया है, या ऐसे मान लो जो भी है। तो cockroach thorax attaches three pair of three pair of legs, और जिस रीजन में लेग्स होगा उसका उसी वही नाम हो जाएगा। जैसे प्रोथोरैक्स में जो लेग होगा उसको बोलेंगे प्रोथोरैसिक लेग, जो मीजोथोरैक्स में होगा उसको बोलेंगे मीजोथोरैसिक लेग्स, और मेटाथोरैक्स में होगा उसे बोलेंगे मेटाथोरैसिक लेग्स। इसका मतलब तीन सेगमेंट है बच्चों और तीनों में एक एक पेयर ऑफ लेग्स है, मतलब टोटल छह आपके पास लेग्स हो गए Cockroach के पास। ठीक है, तो the prothoracic legs are closest to the cockroach head. Obvious है, पहले प्रोथोरैक्स आता है तो हेड के सबसे नजदीक वही होगा। ये सबसे बड़े, ये सबसे छोटे होते हैं, शॉर्ट लेग होते हैं, सबसे छोटे होते हैं ये। And they act like brake when the cockroach run. ये रोच रन लिखा हुआ है, Cockroach आप पढ़ लेना इसे। तो Cockroach जब भागता है बहुत तेजी के साथ, अचानक से उसको रुकना होता है, तो बड़े छोटे से लेग्स होते हैं आगे वाले, ये फटाक से ब्रेक लगा देता है। जैसे हम गाड़ी में ब्रेक लगाते हैं, ये दौड़ते दौड़ते, क्योंकि आपको बताया था कि ये कर्सोरियल एनिमल है, बहुत तेजी के साथ भागता है। तो अगर तेजी के साथ, बहुत तेजी के साथ भागेगा, अचानक से उसको रुकना पड़ेगा, तो ब्रेक मार देगा। किसकी मदद से? प्रोथोरैसिक लेग्स की मदद से। चलो आगे बढ़ते हैं। The middle legs are the mesothoracic legs, बताया आपको। They move back and forth to either speed the cockroach up or slow it down. जहां पे रोज लिखा है आप उसे Cockroach पढ़ना, शायद ये स्पेलिंग मिस्टेक है, टाइपिंग एरर है। They move back and forth to either speed the cockroach up or slow it down. ये क्या काम करता है बच्चों?
ये मदद करता है Cockroach को दौड़ने में, है ना, आगे पीछे, तो स्लो करने में या फास्ट करने में। जो सबसे लास्ट में होता है इसको बोलते हैं थोरेसिक, मेटाथोरेसिक लेग। ये क्या काम करता है, सबसे लास्ट में लेग होता है। ये क्या करता है, ये यही मेन है, यही मेन है कि जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है Cockroach को तेजी से दौड़ने के लिए। ये वाला ब्रेक लगाने के काम करेगा और ये सपोर्टिव होगा। तो ये तीनों लेग्स के फंक्शन पता चल गए, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। आप प्रोथोरेसिक, मेसोथोरेसिक और मेटाथोरेसिक। इसके अगर हम सेगमेंट की बात करें, बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, इसके देख लीजिए। ये coxa, trochanter, femur, tibia and tarsus, ये उसके फ्रैगमेंट होते हैं और ये सारे फ्रैगमेंट सारे लेग्स में प्रेजेंट होते हैं, सिर्फ साइज का फर्क होता है। सबसे बड़ा मेटाथोरेसिक होगा, सबसे छोटा कौन सा होगा, प्रोथोरेसिक लेग। चलिए अब इसी में क्या होता है बच्चों, इसमें विंग्स होते हैं, पंख भी आपने देखा होगा, कभी कोई Cockroach को दौड़ाओगे तो उड़ जाएगा, वह शॉर्ट फ्लाइट भी ले सकता है, लेकिन वो प्रिफर करता है, बहुत दूर तक उड़ नहीं सकता, थोड़ा सा शॉर्ट फ्लाइट ले सकता है, लेकिन वो प्रिफर करता है दौड़ना। ठीक है, तो इसके पास विंग्स कितने बच्चों, दो पेयर है। दो पेयर मतलब एक चीज आपको क्लियर हो जाए जानी चाहिए कि जो दो पेयर है तो इसका मतलब तीनों जो आपके प्रोथोरेसिक, मेजोथोरेसिक और मेटाथोरेसिक है, तीनों में एक एक पेयर नहीं होगा, किसी दो ही में ही एक पेयर होगा। तो देखते हैं आगे। तो फोर विंग्स मतलब फोर विंग्स में आगे के विंग्स, वो है मीजोथोरेसिक विंग्स, मतलब मीजो प्रोथोरेक्स से कोई विंग नहीं निकलता, सिर्फ और सिर्फ किससे निकलता है, मीजोथोरेसिक विंग्स होते हैं, मतलब मीजोथोरेक्स पार्ट से विंग निकलता है। इसको हम फोर विंग भी बोलते हैं क्योंकि आगे है, हेड के पास में है। एलाइट्रा भी बोलते हैं, टेगमाइना भी बोलते हैं, विंग कवर भी बोलते हैं। इसको विंग कवर क्यों बोलते हैं बताता हूँ आपको। और ये खास बात ये है कि ये जो आपका फोर विंग है ये not used in flight, ये Cockroach के उड़ने के काम में नहीं आता है। तो है क्या है भाई, तो ये काम क्या करता है, जो पीछे का हिंग है, विंग है, जो कि मेटाथोरैक्स से निकलता है, ये ये उड़ने के काम आता है। और जब Cockroach बैठा होता है तो ऊपर का पार्ट जो ये टेगमाइना है, ये हार्ड होता है ऊपर का विंग, ये इसके ऊपर क्या होता है, कवर कर लेता है। इसको देखा आपने, यहाँ पे कवर किया हुआ है, आपको यहाँ पे हाइंड विंग नहीं दिख रहा होगा, तो ये कवर कर लेता है, प्रोटेक्शन देता है। और जब जरूरत पड़ती है तो ये फटाक से क्या करता है, टेगमाइना या फोर विंग हट जाता है और ये इससे वो फ्लाइट लेता है, छोटी सी दूरी तक वो उड़ जाता है। हाइंड विंग क्या है, also called as hind wing and used in flight, जो कि मेटाथोरैक्स से निकलता है। तो पता चल गया आपको मीजोथोरैक्स से क्या निकलेगा, फोर विंग या टेगमाइना, और हाइंड विंग किससे निकलेगा, आपके मेटाथोरैक्स है, और वही यूज होता है उड़ने के लिए। बाकी जो फोर विंग है वो रेस्ट के टाइम पे जब Cockroach बैठा होता है तो वो हाइंड विंग के ऊपर रख देता है टेगमाइना को, ताकि जो हाइंड विंग है वो उसको प्रोटेक्शन मिल सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे बच्चों एब्डोमेन की, मॉर्फोलॉजी का लास्ट पार्ट एब्डोमेन, क्योंकि हेड और थोरैक्स तो हमने पढ़ लिया। एब्डोमेन क्या है? It is broader than thorax and dorsoventrally flattened. मतलब जो आपका थोरैक्स है इससे क्या होगा, ये थोड़ा सा ब्रॉड होगा, थोड़ा सा चौड़ा होगा। आप इमेज में भी देख सकते हो, देखो ये आपका थो, ये थोरैक्स वाला रीजन हो गया आपका तीन, और इससे चौड़ा रीजन क्या हो जाएगा, ब्रॉड, चौड़ा हो जाएगा आपका एब्डोमेन का। Abdomen of adult consist of ten segment while embryo has eleven segment, हमने आपको बताया था पहले से ही। अगर पूरा देखें कि अगर एडल्ट के अंदर देखें तो आपको पता है कि सिक्स, थ्री और इलेवन, छह पार्ट आपके एम्ब्रियो में थे, किसके? हेड के, तीन थे थोरैक्स के, और इलेवन थे क्या, इलेवन किसके थे? इलेवन थे आपके एब्डोमेन के। तो टोटल ट्वेंटी सेगमेंट थे। और अगर हम एडल्ट की बात करें तो एक फ्यूज हो गए छह उसमें, तो एक हो गया हेड, तीन हो गए थोरैक्स के सेगमेंट और दस हो गए एब्डोमेन के, तो टोटल हो गए फोर्टीन। वो हम बात कर चुके हैं। तो एब्डोमेन अगर एडल्ट में बात करें तो दस सेगमेंट है और एम्ब्रियो में बात करें तो इलेवन सेगमेंट है। All segments are not visible externally, बाहर से वो दिखते नहीं है सारे। Abdomen in female is broader in abdomen in female is broader, ये दो बार लिख गया है तो आप इसे पढ़िएगा। Abdomen in female is broader than in male, मतलब जो फीमेल है उसका जो एब्डोमेन है वो थोड़ा सा क्या है, ब्रॉड है, ठीक है, मेल से ज्यादा ब्रॉड किसका है, फीमेल का। अब एब्डोमेन में कुछ अपेंडेजेस होते हैं, देखते हैं वो कौन कौन से अपेंडेजेस होते हैं। पहला अपेंडेज होता है जिसको बोलते हैं एनल सर्काई। अपेंडेज मतलब एक ऑर्गन जैसा बोल सकते हो आप। एक होता है एनल सर्काई, तो small filamentous sensory structure present in tenth segment in both the sexes. मतलब एक जब आप Cockroach देखोगे तो Cockroach के लास्ट में कोई भी Cockroach हो, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, उसे आप देख पाओगे, इसको एनल सर्काई बोलते हैं। दो होते हैं पैर में, ये निकले होते हैं, ये भी सेंसरी होता है। तो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, ये टेल जैसा स्ट्रक्चर आपको मिलेगा ही मिलेगा। मेल और फीमेल में दोनों में इक्वल रूप से होता है। दसवें सेगमेंट में होता है। एक होता है इसे बोलता है एनल या कॉडल स्टाइल। ये सिर्फ और सिर्फ देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये सिर्फ और सिर्फ मेल में प्रेजेंट होता है। तो जब भी आपको मेल और फीमेल में पहचान करनी हो तो यहाँ पे निकला हुआ है एनल या कॉडल।
है ना। एनल या कॉडल स्टाइल ये सिर्फ मेल में होता है, फीमेल में सिर्फ क्या होता है, एनल सर्काइल होता है, एनल सरसाई सरसाई बोलते हैं। और एनल स्टाइल या कॉडल स्टाइल सिर्फ और सिर्फ मेल में प्रेजेंट होता है। तो एक शॉर्ट में देखते हैं कि अगर मेल और फीमेल में आपको डिफरेंस करना हो तो आपको देखिए मेल की साइज थोड़ी बड़ी होगी, फीमेल की साइज छोटी होगी। विंग्स जो होंगे extend beyond the tip of the abdomen, और जो एब्डोमेन तक पूरा ढका रहता है विंग्स को, अगर हम मेल में देखें तो एब्डोमेन के बाद भी थोड़ा ढका होता है। क्यों भाई? इसके पीछे रीजन ये हो सकता है कि जो मेल के अंदर एनल स्टाइल था वो एक्स्ट्रा था, तो उसको भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए जो विंग्स है वो लास्ट तक से थोड़ा जहां पे एब्डोमेन एंड होता है उसके आगे भी थोड़ा रहते हैं, ताकि एन, जो एनल स्टाइल है उसकी भी सेफ्टी हो सके। जबकि फीमेल में एनल स्टाइल नहीं है तो उसको प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है, तो इसलिए विंग्स जो है एब्डोमेन के आगे एक्सटेंड नहीं करता है। मेल में देखा बताया आपको नैरो एब्डोमेन, इसके अंदर ब्रॉड एब्डोमेन होगा। एनल स्टाइल मेल के अंदर क्या होगा, प्रेजेंट होगा, जबकि फीमेल के अंदर एब्सेंट होगा। ब्रूड पाउच, इसके बारे में बात करेंगे जब हम रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छे से बताएंगे कि ब्रूड पाउच क्या होता है। ब्रूड पाउच ऑब्वियस है, उसका कोई काम नहीं मेल के अंदर, जबकि फीमेल के अंदर प्रेजेंट होता है। और फीमेल के अंदर ब्रूड पाउच प्रेजेंट होता है, इसीलिए उसका जो एब्डोमेन है वो थोड़ा सा चौड़ा होता है कंपेयर टू मेल। तो ये डिफरेंसेस रहे बच्चों, उम्मीद करता हूँ ये आपको हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन अच्छे से समझ में आ गया होगा। और आपको अगर समझ में आ गया तो आप लाइक और शेयर तो कर ही दोगे। मिलते हैं बच्चों जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार, जय हिंद।